नमस्कार, वेलकम, बहुत स्वागत है आपका। आज का अंक विशेष है। आज हम जानेंगे नॉर्थ दिशा के संबंध में। नॉर्थ दिशा में टॉयलेट और प्रॉब्लम, अर्थात नॉर्थ दिशा में यदि आपका शौचालय बना हुआ है तो क्या-क्या समस्याएँ उत्पन्न हो सकती है, साथ में उसके सरल उपाय या सरल Remedies हम बताते हुए चले जाएँगे तो क्लियर हो जाएगी कि दोष क्या उत्पन्न हो रहा है और क्या हम करके यहाँ पर इससे निजात पा सकते हैं। तो यह है वास्तु चक्र जो बना हुआ है। सबसे पहले नॉर्थ दिशा है कहाँ से कहाँ तक ये जान लीजिए। नॉर्थ दिशा यहाँ एन वन से आप शुरू करें और ये इस प्रकार से यदि राउंड ले लेंगे आप तो एन एट तक, ये देख पा रहे हैं आप, इतना दिशा हमारा नॉर्थ के अंतर्गत आएगा। और ये कितने हैं, आठ तक, अर्थात टोटल आठ पद है। अर्थात आपके उत्तर दिशा में कुल देवता कितने बैठे हुए हैं, आठ देवता उत्तर दिशा में बैठे हुए हैं। और प्रत्येक देवता का अपना एक शुभ एवं और अपना एक अशुभ प्रभाव है। यदि सही जगह पर आप सही चीज़ों का निर्माण करते हैं तो इसका प्रभाव आपके ऊपर शुभ होता है, और यदि आपने गलत चीज़ों का गलत जगह पर निर्माण कर दिया तो इसका प्रभाव आप पर दुष्प्रभाव के रूप में देखा जाता है। अब आइए आज हम शुरू कर रहे हैं एन वन से। एन वन अर्थात आपके वायु कोण वाले क्षेत्र, वायु कोण वाले क्षेत्र में जो होता है नॉर्थ वेस्ट जिसे कहते हैं। जब हम नॉर्थ वेस्ट की बात करते हैं तो नॉर्थ वेस्ट का क्षेत्र इतना होता है, अर्थात डब्ल्यू एट पश्चिम का आठवां नंबर और उत्तर का पहला नंबर दोनों मिला के नॉर्थ वेस्ट बनता है। और इस जोन का जो है नॉर्थ वेस्ट, इस जोन के जो दो देवता हैं उन देवताओं का नाम जान लें। एट नंबर देवता का नाम है पाप या क्षमा और एन वन के देवता का नाम है रोग। और ये जो जोन दिखलाता क्या है, यह जोन दिखलाता है सपोर्ट, बैंकिंग एंड सपोर्ट का जोन है। अर्थात आपको कहीं से क्या सहायता मिलेगी, चाहे वो सहायता आपके घर की हो, चाहे आपके मित्र से मिलने वाली हो या पड़ोसियों से, या सहयोग, कहीं से किसी भी क्षेत्र में जो सहयोग मिलता है वो ये क्षेत्र दिखलाता है। बैंकिंग अर्थात आपके पास जमा पूंजी, आपका लेन देन, ये क्षेत्र जो है अकाउंट्स, ये दिखलाता है। और आपने यदि इस जगह पर एन वन पर बना दिया, अर्थात क्या होगा, आपने एक डिस्पोजल एक्टिविटी कर दी। शौचालय का क्या एक्टिविटी है कि शौचालय जहां भी होता है वो डिस्पोज का काम करता है, अर्थात अपशिष्ट चीज़ों को निकालने का। तो वो क्या करने लगता है कि इस जोन के जो प्रमुख कारण थे सपोर्ट एंड बैंकिंग, उसे वो डिस्पोज कर देता है। अर्थात आपके जीवन में या आपके घर पे, घर के जो भी सदस्य रहते हैं उनके लाइफ पे जो प्रभाव पड़ेगा, उनको सहयोग नहीं मिलेगा। हमेशा उन्हें ऐसा लगेगा कि हाँ सहयोग की कमी है, लोग उनको सहयोग नहीं कर रहे हैं। यहाँ तक कि अपने भी सहयोग नहीं कर रहे हैं, परायों की बात ही अलग है, पराये तो सहयोग नहीं करेंगे, पर अपने भी सहयोग नहीं करते हैं। साथ में बैंकिंग एक्टिविटी अर्थात आपकी जमा पूंजी पर भी समस्या उत्पन्न होती है। तो ये इसके दुष्प्रभाव है यदि आपने एन वन में बना दिया। अब आइए हम आते हैं एन टू। मैं जोन वाइज बात कर रहा हूँ, ये जोन था पूरा नॉर्थ वेस्ट का। अब आइए ने, नेक्स्ट जो जोन होता है नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट, ये जोन। पहले जोन और पद को थोड़ा सा आप समझने का प्रयास करें। टोटल 32 पद होते हैं, 32 देवता के स्थान है, टोटल 32 पद होते हैं और 16 जोन होते हैं। एक पद में 11.25 डिग्री अप्रोक्सीमेट होते हैं। हालांकि ये 11 डिग्री 25 मिनट है, लेकिन आप इसे इस प्रकार से समझ लें कि 11.25 डिग्री एक पद का मेजरमेंट है। और यदि हम एक जोन की बात करते हैं तो एक जोन में आते हैं इसके डबल, अर्थात 22.5 डिग्री, या इसे हम टेक्निकल भाषा में कह रहे तो 22 डिग्री 50 मिनट ये कहलाएगा। तो ये इस प्रकार से कैलकुलेशन होता है। अब देख लें कि ये जो जोन और ये बांटा गया है, तो ये है एक जोन जिसकी हम बात कर चुके। अब जो दूसरा जोन है, दो पद मिलके एक जोन बनते हैं। तो अर्थात अब हम जो बता रहे हैं एन टू और एन थ्री, तो एन टू के जो देवता हैं वो कौन है, पहले इसे समझ लें। एन टू के जो देवता हैं वो है नाग, और एन थ्री के जो देवता हैं वो है मुख्य। नाग और मुख्य ये दोनों मिलके क्या बना रहे हैं, एक जोन बना रहे हैं, अर्थात एक दिशा बना रहे हैं। ये दिशा उत्तर दिशा और वायु कोण वाले दिशा के मध्य वाला क्षेत्र जो है ये दिशा कहला रहा है। इस स्थान पर यदि शौचालय है तो वो क्या एक्टिविटी उत्पन्न करेगा। अब ये देखना होगा कि इस दिशा के जो है पॉजिटिव रिजल्ट्स क्या होते हैं, ये क्षेत्र किनका है, इसकी ऊर्जा क्या है। ऐसे मूल रूप से ये सेक्स और अट्रैक्शन का स्थान है। प्राचीन समय में क्या क्या था कि हर चीज़ के लिए स्थान हर देवताओं के अनुसार दिए गए थे। तो ये सेक्स और अट्रैक्शन का स्थान है, अर्थात यहाँ पर क्या है अट्रैक्शन, अर्थात यहाँ पति पत्नी का अट्रैक्शन की हम बात कर रहे हैं। घर के सदस्यों के बीच में अच्छा सामंजस्य होना, आपकी पति है पत्नी है, उनके बीच में जो अच्छा रिलेशन है वो ये ये जोन देता है। और आपने यदि इस जोन में शौचालय बना दिया तो ये क्या करेगा कि आपके अट्रैक्शन को, डिस्पोज करना शुरू कर देगा, अर्थात उसे वो वहाँ से नष्ट करना, ये जो ऊर्जा थी उस ऊर्जा को वो नष्ट करना शुरू कर देगा। और यहाँ ये समस्या उत्पन्न क्या होगा कि आपसी मतभेद हो सकता है, आपसी मनो मतभेद हो जाएगा, आपस में अंडरस्टैंडिंग घटाएगा, इस प्रकार की ये समस्या देगा। तो हमें एन टू एन थ्री में भी शौचालय निर्माण से बचना चाहिए। मैं इसके उपाय भी अभी बताऊंगा, पहले मैं एन एट तक को कवर कर लेता हूं। अब आइए नेक्स्ट क्या है, एन फोर। एन फोर ये आती है उत्तर दिशा में, एन फोर और एन फाइव। एन फोर के देवता है भल्लाट और एन फाइव के देवता हैं सोम। ये दोनों मिलकर एक जोन बनाते हैं, एक दिशा बनाते हैं, जिस दिशा को हम कहते हैं उत्तर। ये है साढ़े बाईस डिग्री की दिशा, ये नॉर्थ। ये क्षेत्र किसका है? ये क्षेत्र है मनी एंड अपॉर्चुनिटी की। आपके पास कोई भी वर्क करे, चाहे आप नौकरी करते हो, व्यवसाय करते हो, आपके पास जो मनी और अपॉर्चुनिटी के जो मौके मिलते हैं, या धन बनाने के मौके, चाहे व्यवसाय करते हो, ग्राहक जो आते हैं या लोग, आप जो भी कार्य करते हो, ये अपॉर्चुनिटी यही क्षेत्र देता है, उत्तर। तो इस क्षेत्र में यदि आपने शौचालय बना दिया तो इसने क्या किया, आपके मनी और अपॉर्चुनिटी के जो मौके मिलने वाले थे उसको ये डिस्पोज करना शुरू कर देता है, अर्थात उसको, उस ऊर्जा को नष्ट करेगा, वहाँ से बहा ले जाएगा। तो ऐसे स्थिति में आपकी जो है आर्थिक क्षेत्र जो है वो कमज़ोर पड़ना शुरू हो जाती है, या कहें कि आपको जीवन में धन कमाने के मौके नहीं मिलते, या आपका व्यवसाय अचानक से चलने नहीं लगता, या सही ढंग से नहीं चलता, ग्राहक भी नहीं आते हैं, बहुत तरह की बातें होती है। कभी-कभी होता है कि ग्राहक तो आते हैं परंतु वो ग्राहक जो है कुछ खरीद कर नहीं जाते, इस प्रकार की भी स्थिति ये उत्पन्न करता है। तो ये दोनों भी जोन, ये दोनों जो पद जो है यहाँ भी मना किया गया है कि यहाँ भी शौचालय आपको नहीं बनाना है। उसके बाद जो आती है सिक्स नंबर और सेवन नंबर। सिक्स नंबर के जो देवता हैं इनका नाम है भुजंग, और सात नंबर के जो देवता हैं इनका नाम है अदिति। ये भुजंग और अदिति दोनों मिलके जो जोन बनाते हैं, ये जोन बनाते हैं, इसका नाम है नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट, अर्थात नॉर्थ ईस्ट ईशान कोण और उत्तर दिशा के बीच का क्षेत्र, साढ़े बाईस डिग्री का क्षेत्र। इस स्थान पर शौचालय होने से क्या होगा, ये हेल्थ एंड इम्यूनिटी का क्षेत्र है, सबसे अधिक नुकसान करता है। हेल्थ और इम्यूनिटी पर आपने टॉयलेट बना दिया तो इसकी जो है ऊर्जा को, पॉजिटिव ऊर्जा को टॉयलेट डिस्पोज करना शुरू कर देगा और धीरे-धीरे स्वास्थ्य आपके घर के सदस्यों का किसी न किसी, खास करके बड़े सदस्य पर अधिक इफेक्ट होता है।
ये धीरे धीरे स्वास्थ्य को खराब करेगा, इम्यूनिटी को कमज़ोर कर देगा, अर्थात रोग प्रतिरोधक क्षमता आपके शरीर में कम हो जाएगी। कभी-कभी ये जो है क्या करता है, क्रिटिकल डिजीज भी उत्पन्न करता है। इसलिए मना किया गया कि यहाँ और यहाँ शौचालय आपको नहीं बनाना है। अब आइए आते हैं नॉर्थ ईस्ट, जिसे ईशान का क्षेत्र कहते हैं। ये एन एट और ई वन का क्षेत्र है, अर्थात यहाँ से पूर्व भी शुरू होता है। ये है एन एट के जो देवता हैं उनको उनका नाम है दिति, और एन ई वन के जो देवता हैं उनका नाम है सिखी। दिति और सिखी का ये स्थान है। ये स्थान क्या है? क्लैरिटी और मेडिटेशन का स्थान है। जीवन में जो अस्पष्टता होती है, आपकी सोचने की जो क्षमता होती है, साथ में आपका ध्यान का केंद्रित होना, मेडिटेशन अर्थात केंद्रित, किसी आप बिंदु पर केंद्र केंद्रित होकर सोच पाते हैं कि हमें लाइफ में करना क्या है, वो यहाँ से आता है। आपको जीवन में क्लियर होना आवश्यक होता है कि आपको करना क्या है। किसी चीज़ पर यदि डिसीजन लेना है, वो डिसीजन मेकिंग क्षमता ये यही जोन देता है। तो आपके लाइफ में यदि यहाँ पर आपने शौचालय बना दिया तो लाइफ से आपकी क्लियरिटी समाप्त हो जाएगी, स्पष्टता समाप्त हो जाएगी, आपकी नॉलेज को धीरे धीरे ये डिस्पोज करना शुरू कर पाएगा। सही प्रकार से ना निर्णय ले पाएंगे, ना सोच पाएंगे, ना स्पष्ट हो पाएंगे कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। ये तो हो गए यहाँ से यहाँ तक के शौचालय के जो दोष इसके कारण उत्पन्न होते। अब आइए हम Remedies की बात करते हैं। मैं आज केवल उत्तर दिशा की बात कर रहा हूँ, तो मैं ले लूँगा एन वन से लेकर एन एट तक, यहाँ तक ये उत्तर दिशा है। अभी हमें देखना है कि ये दिशा किस क्षेत्र का है, तो यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से मैं ले लेता हूँ, ये यहाँ से मैं यहाँ से एक स्केच दिया, एन वन को मैंने छोड़ दिया और एन वन को छोड़कर एन सेवन तक की मैं बात करूंगा। एन वन एन टू से एन सेवन तक हमने यहाँ छोड़ दिया है। एन एट के Remedies अलग हैं, एन वन के Remedies अलग हैं। यह जोन किसका है, ये क्षेत्र किसका है, ये वाटर एलिमेंट का क्षेत्र है। वाटर का कलर क्या होता है? वाटर का कलर ब्लू होता है। तो इसका सिंपल सा उपाय है कि आपको क्या करना है, टॉयलेट सीट के चारों तरफ एक ब्लू टेप का प्रयोग करना है। मार्केट में इजी वे में उपलब्ध हैं, ऑनलाइन भी उपलब्ध हैं। चार इंच चौड़ी पट्टी आपको टॉयलेट के चारों तरफ चिपका देना है। इंडियन टॉयलेट हो तो उसके चारों तरफ चिपका दें, और यदि वेस्टर्न टॉयलेट हो तो उसके तीन तरफ भी इस प्रकार से चिपकाया जा सकता है। ये पिक्चर आप देख लें। तो यहाँ हम ब्लू टेप का प्रयोग कर सकते हैं। अब आके बच रहा है हमारे पास एन वन। एन वन के लिए क्या उपाय है?
एन वन क्षेत्र के लिए हम अलग तरीके से उपाय करते हैं, क्योंकि ये जो क्षेत्र आता है हमारा, ये दोनों जोन, इसके उपाय अलग हैं और एन एट के लिए एन एट और ई वन का कोई उपाय नहीं, अर्थात यहाँ पर जो टॉयलेट है उसका रिमूवल ही सबसे अच्छा उपाय है कि आप स्थान का परिवर्तन कर लें, क्योंकि यहाँ पर आप कोई Remedies करते हैं तो वो वर्क नहीं करता है। इस स्थान पर आप येलो का टेप का प्रयोग कर सकते हैं, यहाँ वाइट भी चलेगा और येलो दोनों चलेगा। कुछ लोग मेटल का भी प्रयोग करते हैं, तो मेटल के विषय में भी थोड़ा समझ लें कौन सा मेटल यूज करेंगे। तो यहाँ पर हम जल तत्व वाले स्थान जहाँ से जहाँ तक आते हैं, यहाँ से यहाँ तक मेटल जो यूज करेंगे, जल तत्व का मेटल है एल्युमिनियम, एल्युमिनियम वाली स्ट्रिप का हम प्रयोग कर सकते हैं। इस स्थान पर हमें Remedies नहीं करना है, क्योंकि यह स्थान Remedies वर्क में नहीं आता है, इसके रिजल्ट आपको नहीं मिल पाते हैं। इस स्थान पर इसमें हम जो मेटल यूज करेंगे वो है ब्रास। इस ब्रास मेटल को हम यहाँ पर यूज करेंगे। तो आज के अंक में इतना ही, मिलते हैं अगले अंक में, पुनः बात होगी। धन्यवाद।